हमने पहले सभी लोग जीत के आना है, जीत के लिए क्या करना उसके बारे में हम सोचे, कौन प्राइम मिनिस्टर वरना ये बाद में की बात है, यमपीज अगर नहीं है, तो प्राइम मिनिस्टर की बात करके क्या फाइदा है? आज हमारी चौती मीटिंग यहां पर दिल्ली में हुई, इस चौती मीटिंग में 28 पार्टी ने हिस्सा लिया, और 28 पार्टी के नेता लोग अपने अपने विचार को कमीटी के सामने क्याने गटबंदन के सामने रखा, और ये खुशी की बात है, सभी ने युन्यानी मसली एक होकर आगे किस डंग से गटबंदन का काम चलना चाहिए, और लोकों के हित में सब मिलके किस डंग से अपने को एजिटेशन करना है, या जो भी इश्यूस है उसको उठाना है, तो ये सारे देश में कम से कम आट-दस मीटिंग सभी मिलके करने का एक निर्णे हुआ. और लोकों को ये मालूम करना जरूरी समझे कि गटबंदन के लोक अगर एक मंच पे नहीं आएंगे, तो लोकों को इसके बारे में पूरा इसको जो उनको माहिती मिलना है या मालूमात होना है, वो नहीं होगा. इसलिए सभी ने माना और सभी लोक मिलके ये निर्णे लिये हैं, ये एक बहुत अच्छी बात है कि हमारी मीटिंग कम से कम दो-तीन गंटे चली. दूसरा चीज, जो हमारे 142 लोक, MPs, अब तो 101 काउन हो गए शाइद, तो इतने MPs को जो सदन के बाहर डालकर, सदन जो BJP के सरकार चला रही है, इसको कंडम करते हुए, हमने एक resolution पास किया कि ये undemocratic है और लोकतंत्र के खिलाफ है, और लोकतंत्र को अगर बचाना है, तो हम सब लोक मिलके लड़ना होगा और इस लड़ाई के लिए सभी लोक तयार हैं। और ये पहली बार है हिंदुस्तान के इधियास में democratic एक प्रोसेस में, कि जो मुद्दा हमने हाउस में उठाया था, वो कोई गलत मुद्दा नहीं था, वो मुद्दा यही था, कि जो लोक सदन के अंदर आये, वो कैसा आये, और किसने उनको लाया, और किस डंग से, वो सब तरफ जाके, स्लोगन दिये, सभी किये, लेकिन उनके जो मुद्दे थे, वो लोक सभा में उन्होंने अपने आवाज से उठाया था, हम पहले से भी यही कह रहे हैं, कि हो मिनिस्टर या प्राइम मिनिस्टर सदन में आये, जो घटनाएं घटी है, उसके बारे में सदन को अवगत कराईए, मालूमात कराईए, लोक सभा को और राज्य सभा को, लेकिन उन्होंने नहीं माना, मेरे को समझ में नहीं आता, सदन इधर चल रहा है, ये लोग आमदाभाद में बिल्डिंग इनॉकरिशन जाते हैं, सदन इधर चल रहा है, मोदी जी वो अपने कांसुन्सी में जाके घूमते हैं, ये क्या है, ऐसा कभी नहीं हुआ, सदन यहां देश में रहे के, और सभी तरफ अपने भाशन देने लगे, लेकिन पार्नमेंट में क्यों नहीं आए, लोकसभा और राजसभा में क्यों नहीं आए, तो ये जो उनकी मन्शा है कि डेमोकरसी को खतम करना, अगर नहीं गये तो क्या होने वाला, वो कौन पूछने वाला है, और यहां तक कि 151 लोकों को सस्पेंट करके बहार जो निकाले, ये पहला इंसिडेंट है कि देश में इतने लोकों को आज तक किसी ने सस्पेंट नहीं किया था, ये सरकार ने प्रोच्शा देकर सस्पेंट करने के लिए लगाए, ये बड़ी बुरी बात है, और इसके लिए हम लड़िंगे, मैदान में जाएंगे, और जो आज प्राइम मिनिस्टर और होम मिनिस्टर समझ रहें कि हमारे शिवाए हिंदुस्तान में और कोई भी नहीं हमीं उकमत करने के लाइक है, ये उनका समझ है, इस समझ को कतम करने के लिए हम सब एक होए हैं, एक होकर आज बहुत निर्णे लिए हैं, एक सो एकावन लोकों के बारे में, और दूसरा, जो है, सब मिलके, प्रोटेस्ट करना, और आल इंडिया प्रोटेस्ट, 22 तारिक को, 22 डिसंबर को, ये जितने भी सस्पेंशन हो गए, उनके बारे में ये चलेगा, और तीसरी बात ये है, कि जो इंडिया गट बंदन का, एक मुद्दा है, कि सभी लोग मिलकर काम करेंगे, और सीट शेरिंग का भी, हम मिलके पहले, जिस जिस स्टेट में हमारे लोग हैं, पहले वो लोग वहाँ पर एक दूसरे से समझोधा करेंगे, अगर कहीं दिक्कत है, या कहीं अभी नहीं बन सकता, उसके लिए फिर यहाँ पर हमारे जो इंडिया गट बंदन के नेता लोग है, उसको वो डिसाइड करेंगे, और बहुत से जगें जो हर एक पार्टी एक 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 जो है, वो ठीक डंग से है, अब चाहे वो तमिलनाडू में हो, केरणा में हो, करनाटक में हो, या तेलंगाना में हो, बिहार में हो, जो मुद्दा है इसका यूपी में वो भी सुलच जाएगा, और बाकी का दिली या पंजाब का है, वो समस्या को भी किस डंग से सुल जाना, यह भी बात में तही हो जाएगी, तो यह हमने तई करके यह मीटिंग करा, मुझे खुशी है कि इस मीटिंग के 28 पार्टी के नेतालो, और सभी दिगज, यहां जो बैटे हैं, वो सभी ने कॉपरेट किया, और कॉपरेट करके इस मीटिंग को SSV बनाया, इसलिए मैं उन सब को हार्दिक बदाई देता हूँ, उन सब को धन्यवाद देता हूँ, कि वो इस और भी आगे बढ़के देश में इस गटबंदन को मजबूत करके चलाएंगे, इतना ही कहके मेरे दोशब को आप पूझने दूँगा, हमने पहले सबी लोग जीत के आना है, जीत के लिए क्या करना, उसके बारे में हम सोचें, कौन प्राइम मिनिस्टर बना ये बाद में की बात है, यमपीज अगर नहीं है, तो प्राइम मिनिस्टर की बात करके क्या फाइदा है, तो इसलिए हम पहले अपनी संख्या बढ़ाने के लिए एक होकर सभी लोग लड़के हम मैजॉर्टी लाने की कोशिश करेंगे, और भीजेपी आज जो, और मोदी जी बहुत इतना एक दो तीन एलेक्शन होने के बाद, उनको तो इतना कमंड आया है, कि अब देश में मेरे सिवाए कोई नहीं बचेगा, या दुनिया में भी मैं एक ही लीडर हूँ, प्रचार करते हैं, तो हम पहले जीतने की कोशिश करेंगे, और एक होकर जीतेंगे, उसके बाद में हमारे MPs आकर क्या कर सकते हैं, डिमोक्रिटिक प्रोसेस में वो हो जाएगा, पहले हमारे कुछ चिंता है जीतने की, और आप लोग सभी उस दिशा में सोचिये, नहीं कि उन्होंने ये बोला, हमने ये बोला, ये तो हमारी इंटरनल बात है, उसमें कोई ये नहीं है, थैंक यू.